Hello Friends, Welcome to another session of Unisol. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि Unisol सौफ़वेर के अंदर Tron2 फाइल को किस तरीके से जनरेट किया जाएगा और उसे Excel में किस तरीके से एक्सपोर्ट किया जाएगा. इस प्रोसेस के लिए सबसे पहले आपको Unisol का सबसे लेटेस पैच को डाउनलोड करना होगा. उसे डाउनलोड करने के लिए आपको Help menu के अंदर आकर Internet Connectivity के अंदर Download Latest Patch को क्लिक करना होगा. तो आपको Latest Patch डाउनलोड हो जाएगा. इस प्रोसेस के बाद में आपको GST Beta Option में आकर GST Reports में आकर Generate Trans2 Data पे क्लिक करना होगा. इस Menu के अंदर आपको Month Select करना होगा जिस Month की आपको Report को Export करना है. और उसे OK Select करना होगा. तो ये प्रोसेस आपके समने Start हो जाएगा. इस प्रोसेस के एंड में आपको Data Generated Successfully का Message देगा जिसको आपको OK Select करना होगा. तो हमारी Trans2 जनरेट हो चुकी है. अब उसे Excel में Export करने के लिए हमें GST Beta Option में आकर GST Reports में आकर Trans2 Export to Excel पे क्लिक करना होगा. यहाँ पे हमें वही मन Select करना होगा जो भी हमने Select किया था. और उसे OK Select करना होगा. तो ये आपको पाथ पूछेगा जहाँ पे आपको अपने Computer पे इस फाइल को Save करना है. पाथ स्पेसिफाइ करके आपको उसे Open करना होगा. तो आपकी Excel कुछ इस तरह के से दिखाई देगी. मीचे यहाँ दो Option देए रखे होंगे. GST Turn 2 और GST Turn 2 Detail. अधर आप Detail पे क्लिक करेंगे तो आपको आपकी Detail दिखाई देगी. अधिक जानकारी के लिए आप हमें Contact कर सकते हैं www.swildesk.com पे जानकारी के लिए।